Mango cultivation, आम की खेती या कहें आम की बागवानी, कैसे करना है, क्या करना है, इसके अंदर क्या चीज़ें पढ़नी है, वो सब कवर करेंगे। और इसको हमने एक सिस्टमेटिक तरीके से ग्रुपिंग कर दी है, जैसे कि जनरल इंट्रोडक्शन में क्या पार्ट पढ़ना है, बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन में क्या पार्ट पढ़ना है, प्रोपागेशन में क्या पढ़ना है, सॉइल के अंदर क्या पढ़ना है, उसके क्लाइमेट में क्या पढ़ना है, वैरायटीज़ कौन-कौन सी पढ़नी है, डिसीज insect pest का मैनेजमेंट वो कौन-कौन से पढ़ने हैं, उन पर हम लोग फोकस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें जनरल इंट्रोडक्शन की। जनरल इंट्रोडक्शन में हम बात करेंगे यूजुअली उसके बॉटनिकल नेम की, उसकी फैमिली की, क्रोमोसोम नंबर, प्लॉइडी लेवल क्या है, उसका ओरिजिन क्या है, इन सब बारे में चर्चा करेंगे। उसके अलग-अलग कौन-कौन से नाम हैं जिससे उसको जाना जाता है, ये सारी चीज़ें हम जनरल इंट्रोडक्शन में देख लेंगे। सबसे पहले हम बात करें यहाँ पर बॉटनिकल नेम से। बॉटनिकल नेम है मैंगो का मैंजीफेरा इंडिका, कोई दिक्कत नहीं। फैमिली है एनाकार्डिएसी, कोई दिक्कत नहीं। ओरिजिन है इंडो बर्मा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। क्रोमोसोम नंबर है two N equals to four X equals to ten. यहां पर कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकती है, जिन बच्चों को पता है कि ये क्या है, कैसे लिखा जाता है, उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जिन बच्चों को नहीं पता कि भाई सर ये two N equals to four X equals to forty, ये क्या चक्कर है। कई जगह आपने लिखा सुना होगा कि भाई two N equals to six X equals to फलाना, जो भी हो, मान लीजिए फोर्टी लिख दें अपन, इस तरह से भी लिखा जाता है। इसका क्या मतलब है? ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं प्लॉइडी पर। भाई अपना जो आम है ना वो एक पॉलीप्लॉइड है। कैसा है भाई? पॉलीप्लॉइड है। उसके अंदर अलग-अलग स्पीसीज के जीनोम पाए जाते हैं, इसलिए वो एलोपॉलीप्लॉइड है। कैसा है? एलोपॉलीप्लॉइड। एलो का मतलब ही क्या होता है? अलग-अलग स्पीसीज के जीनोम। अगर सेम स्पीसीज के जीनोम होते तो वो ऑटोपॉलीप्लॉइड हो जाता। अच्छा, यहाँ पर जो अलग-अलग स्पीसीज के जीनोम प्रेजेंट हैं, तो कितने स्पीसीज के जीनोम प्रेजेंट हैं? कुल दो स्पीसीज के जीनोम प्रेजेंट हैं, और हर स्पीसीज का जीनोम डबल में पाया जाता है, यानी कि वो टेट्राप्लॉइड है। यानी कि जो मैंगो है वो कैसा है भाई? एलो टेट्राप्लॉइड है, एलो टेट्राप्लॉइड है। और जो एलो टेट्राप्लॉइड होते हैं ना, इनको एम्फीडिप्लॉइड भी कहा जाता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि जितने भी एलो टेट्राप्लॉइड है उन सबको एम्फीडिप्लॉइड भी कहा जाता है। अब यहां पर जो टेट्राप्लॉइड है ना, तो वो टेट्राप्लॉइड को कैसे लिखा जाता है? टेट्राप्लॉइड को लिखा जाता है फोर एक्स से। अगर मान लीजिए हेक्साप्लॉइड होता तो लिखा जाता सिक्स एक्स से। एक बात और हमेशा याद रखिए, स्पीसीज चाहे कोई सी हो, पॉलीप्लॉइडी चाहे उसमें कोई सी भी हो, हमेशा उसके क्रोमोसोम को दर्शाया जाता है टू एन से। जैसे मैं एग्जाम्पल की बात करूं हेक्साप्लॉइड वीट की, हेक्साप्लॉइड गेहूं है, तो भाई हेक्साप्लॉइड गेहूं है, क्या है भाई six X equals to forty two, लेकिन आपको ये लिखना नहीं है। अपन यूजुअली कैसे लिखेंगे, two N equals to forty two ही लिखेंगे। हमेशा क्या लिखा जाता है, दर्शाया किससे जाता है, टू एन से, रिप्रेजेंट हमेशा टू एन से करोगे। लेकिन अगर आपको उसकी प्लॉइडी बतानी है तो फिर आप सिक्स एक्स को भी जोड़ दीजिए, two N equals to six X equals to forty two, ऐसे लिख सकते हो।
यहाँ वीट की अगर बात करें तो यहाँ पर भी तीन अलग अलग जीनोम होते हैं, double A, double B, double D. हर एक जीनोम की दो कॉपी होती है, इसलिए जो हेक्साप्लॉइड हो गया। और तीनों की तीनों अलग अलग स्पीसीज है, तो ये जो हेक्साप्लॉइड है वो कैसा है, एलो हेक्साप्लॉइड है। ठीक उसी तरह से अपना आम है, बस फर्क इतना है कि आम के अंदर तीन की जगह दो स्पीसीज होती हैं, अलग अलग होती हैं, इसलिए वो एलो टेट्राप्लॉइड है। समझ गए? तो फोर एक्स क्या है, कभी सिक्स एक्स लिखा जाए तो सिक्स एक्स का मतलब क्या है। लेकिन कभी भी रिप्रेजेंट करना हो, चाहे वो डिप्लॉयड हो या पॉलीप्लॉइड हो, हमेशा लिखा उसको टू एन से ही जाएगा। तो two n equals to four x equals to forty. जरूरी नहीं है एग्जाम में आपको फोर एक्स लिखा मिले, वहां पर two n equals to forty भी हो सकता है। कई बच्चे यहाँ पर गलती कर जाते हैं, उनको ये तो पता है कि भाई आम जो है वो टेट्राप्लॉइड है। अब क्वेश्चन पूछ लिया कि भाई क्रोमोसोम नंबर बताइए, तो उसको पता है two n equals to four x equals to forty. कई बार वो क्या सोचता है कि यहाँ पर four n equals to forty है, जो कि पूरी तरह से गलत है, क्योंकि अगर वो ये सोचेगा तो इसके हिसाब से तो two n equals to twenty हो गया, और वो ऑप्शन में है क्वेश्चन पूछने वाला ट्वेंटी भी ऑप्शन में आंसर वो एक ऑप्शन रख देता है और बच्चा उसी को टिक करके आ जाता है, जो कि गलत हो जाता है। हमेशा ध्यान रखना टू एन से ही हमेशा रिप्रेजेंट किया जाएगा। जैसे मैंने कहा कि भाई गेहूं है, तो गेहूं में two n equals to forty two है, two n equals to forty two, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो डिप्लॉयड है, है तो वो हेक्साप्लॉइड। अगर हेक्साप्लॉइड लिखना है तो फिर आप six x equals to forty two कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये सिक्स एक्स है, इसको गलती से सिक्स एन मत कर देना। अगर आप सिक्स एन कर दोगे तो फिर आप क्वेश्चन गलत करके आ जाओगे, टू एन तो फिर आप उसका एक तिहाई कर दोगे, तो वो गलती नहीं करना। तो मैंगो में क्या है भाई, two n equals to four x equals to forty होता है। और देखें इसके अंदर कुछ अदर कॉमन नेम के नामों से इसको जाना जाता है। किंग ऑफ द फ्रूट, फलों का राजा इसको कहा जाता है। National fruit of the India, Bharat का राष्ट्रीय फल है ये। बाथरूम फ्रूट, ये भी बड़ा अजीब नाम दिया गया और सही नाम दिया गया है। आम को आप चाहे जितनी भी सफाई से खा लीजिए, हाथ मुंह धोने के लिए एक बार बाथरूम तक जरूर जाना पड़ता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया बाथरूम फ्रूट। बाथरूम फ्रूट से ये कतई मतलब नहीं है कि बाथरूम में खड़े होकर बैठ के खाना है, हाथ मुंह धोने के लिए एक बार बाथरूम तक जरूर जाना पड़ेगा। कुछ लोग तर्क देंगे सर हम तो बाथरूम तक जाएंगे ही नहीं, हमारे घर में बाथरूम ही नहीं है, हम तो आंगन में खड़े होकर धो लेंगे, हम जिस बेड पे खा रहे हैं वहीं बगल से हाथ धो लेंगे। वो तर्क कुछ भी कह लीजिए, अंग्रेजों के द्वारा दिया गया नाम है। और अंग्रेज लोग जो थे वो थोड़े से डिसिप्लिन टाइप की हुआ करते थे कि भाई हाथ मुंह धोने के लिए प्रॉपर बाथरूम तक ही जाएंगे। उनके द्वारा दिया गया नाम है कि भाई इसको बाथरूम फ्रूट भी कहा जाता है। ठीक है, इसको प्राइड ऑफ गार्डन भी कहा जाता है, इसको सिंबल ऑफ लव भी कहा जाता है। और देखो बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन में आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन पर चर्चा करेंगे। जैसे कि इसका फ्रूट टाइप, फ्रूट टाइप क्या है भाई, ड्रूप है, स्टोन है। ध्यान रखिएगा ऑलमोस्ट जितने भी फल जिनके अंदर गुठली पाई जाती हो, आम सभी ने खाया है, आम के अंदर गुठली पाई जाती है, स्टोन पाया जाता है। आम के अलावा कोई भी ऐसा फल जिसके अंदर गुठली पाई जाती हो वो सभी ऑलमोस्ट आपके ड्रूप में ही आ जाते हैं। इसके अलावा एडिबल पार्ट क्या है इसके अंदर, वो है मीजोकार्प।
ना समझ में आए तो कभी इस तरह से अंदाजा लगा लिया करो कि कोई भी एक फल है, जैसे हम आम ही ले लेते हैं, आम एक एग्जाम्पल के तौर पर, ऐसा नहीं है कि मैं आम पढ़ा रहा हूँ तो मैंने आम ले लिया, एक एग्जाम्पल के तौर पर अपन लेते हैं। आम है, अब आम के जैसा कोई और भी फल हो सकता है जिसके अंदर गुठली होगी, तो आम के अंदर भी अंदर क्या पाया जाता है, गुठली पाई जाती है, स्टोन पाया जाता है। तो ये ऊपर क्या हो गया भाई, ये तो आम का छिलका हो गया, स्किन हो गई उसकी, और अंदर क्या हो गया उसका, स्टोन हो गया। तो ऐसी कंडीशन में बताओ खाने वाला पार्ट क्या है, छिलका तो हम नहीं खाते, अंदर की गुठली भी नहीं खाते, तो जो बीच वाला पार्ट है ना, ये बीच वाला पार्ट, ये जो पल्प वाला पार्ट है, इसको खाया जाता है, यही इसका एडिबल पार्ट है। और ये क्या है, इसका मीजोकार्प है। तो usually epicarp, mesocarp, endocarp. Epicarp मतलब सबसे बाहरी, तो जो, जो इसकी स्किन है ना, ये स्किन हो गई इसकी इपीकार्प। तो ऐसे जितने भी फल आपको लगे कि भाई उसके अंदर गुठली है, बाहर छिलका है, तो छिलकों को खा नहीं सकते, गुठली को खा नहीं सकते, बचा बीच वाला पार्ट, उसका जो पल्प वाला पार्ट है वो क्या हो गया उसका मीजोकार्प हो गया, क्योंकि बाहर इपीकार्प छिलका वो नहीं खाएंगे, इपीकार्प के बाद मीजोकार्प और अंदर आता है एंडोकार्प, एंडोकार्प में उसका स्टोन हो गया। तो एपीकार्प एंडोकार्प खा नहीं सकते, खाने वाला पार्ट क्या है, मीजोकार्प। तो इस तरह से भी अंदाजा लगाया जा सकता है। कई बार हम लोग फल खा लेते तो हैं, मतलब फल खाते तो हैं, हमने खाया भी है, लेकिन हमको ये नहीं पता कि हमने खाया कौन सा पार्ट है। तो इस तरह से आप अंदाजा लगा सकते हो कि पल्प वाला पार्ट जो है वो मीजोकार्प होगा, अगर बाहर स्किन है और अंदर स्टोन है तो। तो यहाँ पर जो एडिबल पार्ट है वो क्या है, मीजोकार्प है। इनफ्लोरोसेंस, आम के पेड़ में वो हिस्सा जहां पर फ्लावर आने वाले हैं, जहां पर फ्लावर आएंगे बाद में वहीं पर फिर फल आते हैं, उस हिस्से को कहते हैं इनफ्लोरोसेंस, और वो होती है पेनिकल टाइप। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है। ऐसा नहीं है कि भाई आम के पेड़ में पॉलन नहीं बनते, आम के पेड़ में एग नहीं बनते। आम का जो पेड़ है ना उसके अंदर बाइसेक्सुअल फ्लावर पाए जाते हैं, बाइसेक्सुअल फ्लावर हैं जिसके अंदर मेल ऑर्गन भी हैं, जिसके अंदर फीमेल ऑर्गन भी हैं। जो मेल ऑर्गन है वो आपके पॉलन बनाते हैं, भर भर के पॉलन बनाते हैं, फीमेल ऑर्गन एग बनाती हैं। तो फिर इनका फर्टिलाइजेशन क्यों नहीं होता, सेल्फ फर्टिलाइजेशन क्यों नहीं होता, ये क्रॉस पॉलिनेटेड क्यों है? क्योंकि आम के अंदर पाई जाती है सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। ये जो पॉलन ग्रेन है ना वो अपने ही एग को फर्टिलाइज कभी नहीं करेंगे, यहाँ पर सेल्फिंग कभी नहीं होगी, सेल्फ पॉलिनेशन यहाँ पर कभी नहीं होती। इसलिए ये कैसा होता है, क्रॉस पॉलिनेटेड है। तो वो क्रॉस पॉलिनेटेड क्यों है? Due to the self incompatibility, क्योंकि आम के अंदर पाई जाती है सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, इस वजह से इसके अंदर सेल्फिंग नहीं होती, यहाँ पर क्रॉस पॉलिनेशन होता है। क्रॉस पॉलिनेशन होने की वजह से ये हाईली हेटेरोजाइगस है। और ऊपर से एक और कारण है हेटेरोजाइगस होने का कि इसमें हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करवाते। ऐसा नहीं है कि होता नहीं है, बिल्कुल होता है, लेकिन इसका जो प्रोपागेशन है वो हमेशा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर होता नहीं, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से हो रहा है। क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है, हेटेरोजाइगस तो है ही, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से हो रहा है, तो वो हमेशा हेटेरोजाइगस ही बनी रहती है। इसलिए आम का पेड़ हाईली हेटेरोजाइगस है। और पॉलिनेटर की तरह कौन है भाई, क्रॉस पॉलिनेटेड है।
क्रॉस पॉलिनेटेड है मतलब पॉलन ग्रेन किसी दूसरे प्लांट से आएगा तो पॉलन ग्रेन को लाएगा कौन? हवा से आ सकता है, पानी से आ सकता है। हवा का रोल यहाँ पर काफ़ी अच्छा है, पानी का रोल बहुत कम है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रोल है वो मक्खियों का है, हाउस फ्लाई जो हमारी घरेलू मक्खियाँ हैं उनका। तो यहाँ पर पॉलिनेटर आप याद रखिएगा, मैंगो में पॉलिनेटर का काम कौन करता है? हाउस फ्लाई करती हैं। आगे बढ़े, अब आते हैं यहाँ पर देखो कुछ और चीज़ें, पॉली एम्ब्रियोनी, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, पॉली एम्ब्रियोनी इसके अंदर पाई जाती है आम के अंदर। कई बार आप देखना, आप अगर कभी सीजन आए आम का और आम खाओ तो उसकी जो गुठली होती है ना, उस गुठली को कभी खोल के देखना। यूजुअली हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन कभी खोल के देखना, एक्सपेरिमेंट करके देखना, उस गुठली के अंदर आपको एम्ब्रियो वाला पार्ट मिलेगा। कई बार एम्ब्रियो आपको सिंगल मिलता है, कई बार उसके अंदर दो एम्ब्रियो मिलते हैं, तो वो पॉली एम्ब्रियोनी। यूजुअली क्या होता है मैं आपको बताऊं यहाँ पर, जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा मेल गैमीट का और फीमेल गैमीट का, यहाँ पर फर्टिलाइजेशन होगा, एक मिनट, मेल <clears throat> और फीमेल गैमीट का जब यहाँ फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या बनेगा भाई? जाइगोट बनेगा, ठीक है। उस जाइगोट से फिर क्या बनेगा? एम्ब्रियो बनेगा, और यही एम्ब्रियो आगे चल के सीड में आता है, मतलब सीड के अंदर ये एम्ब्रियो होता है और इसी एम्ब्रियो से एक नया प्लांट बन के तैयार होता है। ये एक नॉर्मल है कि भाई एक जाइगोट से एक एम्ब्रियो बनता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इस जाइगोट के अंदर इंटरनल रेप्लिकेशन होते हैं और एक जाइगोट से कई सारे एम्ब्रियो बन जाते हैं, मोर देन टू एम्ब्रियो, और जितने ज़्यादा एम्ब्रियो बनेंगे फिर उससे उतने ही प्लांट बन जाते हैं। ये होती है पॉली एम्ब्रियोनी। जब एक जाइगोट से कई सारे एम्ब्रियो बनते हैं तो उसे पॉली एम्ब्रियोनी कहा जाता है और ये आम के अंदर पाई जाती है। और बड़ी ताज्जुब की बात है, ताज्जुब वाली बात नहीं है, बड़ी कॉमन सी बात है कि ये पॉली एम्ब्रियोनी हम लोगों में भी पाई जाती है, इंसानों के अंदर भी पॉली एम्ब्रियोनी पाई जाती है। आप कहोगे सर क्या बात करते हो, बिल्कुल, ट्विंस, जुड़वा बच्चे जो पैदा होते हैं वो किसका रिजल्ट है? पॉली एम्ब्रियोनी का रिजल्ट है कि भाई जाइगोट तो एक ही था, फिर उस जाइगोट के अंदर इंटरनल रेप्लिकेशन हुए और वहां पर दो एम्ब्रियो बन गए, फिर वो दो जो एम्ब्रियो थे उनसे जुड़वा बच्चे पैदा हुए। तो जो इंसानों के अंदर ट्विंस बनते हैं, जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, वो भी पॉली एम्ब्रियोनी की वजह से होते हैं। तो पॉली एम्ब्रियोनी एनिमल्स में भी होती है और प्लांट में भी होती है। तो याद रखिएगा मैंगो के अंदर पॉली एम्ब्रियोनी पाई जाती है। इसके अलावा मैंगो के अंदर अल्टरनेट बियरिंग होती है। अल्टरनेट बियरिंग का मतलब होता है एक साल फल आते हैं, एक साल फल नहीं आते, इस तरह का चक्कर इसमें चलता है। जैसे दशहरी के अंदर बड़ा कॉमन है, <coughs> हालांकि इसको रोका भी जा सकता है, अलग अलग केमिकल है जिससे अल्टरनेट बियरिंग को अपन रोक सकते हैं। इसके अलावा जैसे लिखे ये देखो भाई यहाँ पर, जैसे कि पल्को ब्यूट्रा जल, जिसको हम कल्टार के नाम से भी जानते हैं, ये अल्टरनेट बियरिंग को रोकता है। ये याद रखिएगा इस केमिकल का नाम।
पल्कोब्यूट्राजल या फिर मार्केट नेम जो उसका ट्रेड नेम है वो कल्टार के नाम से मिलता है। तो अल्टरनेट बियरिंग को रोकता है, मतलब जो एक साल छोड़ करके फल आते हैं वो चीज़ें बंद हो जाती है, रेगुलर बियरिंग होती है, रेगुलर इसमें फल आते हैं, हर साल फल आते हैं पेड़ के अंदर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। देखिए पॉइंट वन परसेंट ही इसके अंदर फ्रूट सेटिंग होती है। अब आप अंदाज़ा लगाइए, एक आम का पेड़, औसतन में बात कर रहा हूँ, एक अच्छा फल देने वाला आम का पेड़ साल भर में एक पेड़ से एक हज़ार से तीन हज़ार फल मिलते हैं। ये मैं एक औसतन बात कर रहा हूँ, बहुत अच्छी वैरायटी है तो तीन हज़ार से भी ज़्यादा फल दे देगा एक पेड़, लेकिन मैं ऑन एन एवरेज बात कर रहा हूँ कि पेड़ बहुत अच्छा भी नहीं है और बहुत बेकार भी नहीं है, अच्छा फल देने वाला पेड़ है और वो औसतन एक हज़ार से तीन हज़ार फल देता है। अब आप सोचिए एक हज़ार से तीन हज़ार फल एक पेड़ से मिल रहे हैं, वो भी कब? जब केवल point one percent fruit setting हो रही है। यानी कि उसमें अगर मान लीजिए सौ फूल हैं, एक प्लांट के अंदर अगर सौ फल हैं, तो इन सौ में से पॉइंट वन, सोचो एक भी नहीं है यार, इसको एक काम करते हैं एक हज़ार कर लेते हैं और अच्छे से समझने के लिए कि मान लीजिए एक पेड़ है और इस एक पेड़ के अंदर एक हज़ार फूल बने हैं, कितने भाई? एक हज़ार फूल हैं, तो इस एक हज़ार फूल में से केवल एक ही फूल जो है वो फल में कन्वर्ट होगा। ये है रेशो पॉइंट वन परसेंट, यानी जितने भी फूल उसके अंदर हैं उसमें से केवल पॉइंट वन परसेंट में ही फल बन पाते हैं, तब जाकर के हमको एक हज़ार से तीन हज़ार फल मिल जाते हैं। अंदाज़ा लगाइए, आप सोचिए, कल्पना कीजिए, हालांकि ऐसा होता नहीं है, लेकिन सोचिए कि मान लीजिए उसमें हंड्रेड परसेंट फ्रूट सेटिंग हो तो क्या होगा। ऐसा पेड़ कभी शायद देखने को ना मिले। हंड्रेड परसेंट फ्रूट सेटिंग अगर हो जाए तो ऐसी कंडीशन में हमको उस पेड़ के अंदर पत्तियां नहीं दिखेंगी, सिर्फ फल ही फल नजर आएंगे। हालांकि वो पॉसिबल नहीं है कि हंड्रेड परसेंट फ्रूट सेटिंग, जब point one percent fruit setting हो रही है तब हमको औसतन एक हज़ार से तीन हज़ार फल मिल जाते हैं। और जब उसमें आपको फल दिखेंगे ना, एक अच्छे खासे पेड़ में जब फल लगे हुए देखना तो आप देखोगे कितने फल दिख रहे हैं। और सोचिए सौ प्रतिशत उसमें अगर फ्रूट सेटिंग हो तो कितने फल होंगे, पत्तियां नज़र नहीं आएंगी, वो पेड़ जो है वो फलों के वजन से ही गिर जाएगा, मर जाएगा, दब के टूट जाएगा। लेकिन वो पॉसिबल ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट फ्रूट सेटिंग नहीं होती, केवल point one percent fruit setting है, उसी से हमें इतना सारा उत्पादन मिल जाता है। Maximum number of perfect flower, perfect flower का मतलब यहां पर है बाइसेक्सुअल फ्लावर से। यहां पर वो किसकी बात कर रहा है भाई? बाइसेक्सुअल फ्लावर की बात कर रहा है। बाइसेक्सुअल फ्लावर या परफेक्ट फ्लावर को हम लोग हर्माफ्रोडाइट फ्लावर भी कहते हैं। तो हर्माफ्रोडाइट फ्लावर या बाइसेक्सुअल फ्लावर या परफेक्ट फ्लावर एक ही बात है, जिसके अंदर मेल ऑर्गन और फीमेल ऑर्गन दोनों पाए जाते हो। तो मैक्सिमम परफेक्ट फ्लावर पाए जाते हैं साई सुगंधा के अंदर। वैरायटी है साई सुगंधा, जिसके अंदर 74.3% होते हैं।
कुछ किताबों में साई सुगंधा नहीं दिया, डायरेक्ट लंगड़ा दे दिया है। ये एक वैरायटी है आम की लंगड़ा, इसके अंदर है 69.8% परफेक्ट फ्लावर। कितना भाई? 69.8%। एक और वैरायटी चाहे तो उसमें लिखी नहीं है, लोएस्ट भी लिख लीजिए आप, सबसे कम किसके अंदर पाए जाते हैं, तो एक वैरायटी है रोमानी। रोमानी के अंदर सबसे कम परफेक्ट फ्लावर पाए जाते हैं 0.74% केवल। सबसे ज़्यादा साई सुगंधा के अंदर, कुछ किताबों में साई सुगंधा की जगह लंगड़ा दिया है, तो साई सुगंधा तो वैसे भी ज़्यादा है 74.3%, लंगड़ा के अंदर 69.8%, और सबसे कम पाए जाते हैं रोमानी के अंदर 0.74%। और देखो भाई <clears throat> न्यूट्रिशनल वैल्यू पे आते हैं। हम सबको पता है आम जो है वो एक पीला फल है, येलो कलर का flower, sorry yellow colour fruit है वो, येलो कलर का पल्प है या कहें येलो कलर का फ्रूट है। और सभी जानते हैं जितने भी पीले फल होते हैं वो सब आपके विटामिन ए में रिच होते हैं। सिर्फ आम की ही बात नहीं कर रहा हूं मैं, इस बात को हमेशा गांठ बांध लेना, जितने भी पीले रंग के फल होंगे उन सब में विटामिन ए भर भर के होगा। तो ऐसा कौन सा फल है जिसमें सबसे ज़्यादा विटामिन ए पाया जाता है? वो आम ही है। हाईएस्ट विटामिन ए, जितने भी फल हम पढ़ते हैं या हमने खाए हैं उन सब में सबसे ज़्यादा विटामिन ए आम के अंदर होता है। कितना भाई? अड़तालीस सौ आई यू। आई यू का मतलब होता है international unit, international unit. I U का मतलब क्या होता है? इंटरनेशनल यूनिट। तो अड़तालीस सौ आई यू पाया जाता है। इसके बाद सेकंड नंबर पे आई थिंक पपाया है, पपीता, लेकिन फर्स्ट नंबर पे कौन है? आम है। पानी की अगर हम बात करें तो 80% तक इसमें पानी है, प्रोटीन इसमें 0.6% है, फैट इसके अंदर 0.1% है, कार्बोहाइड्रेट इसके अंदर 11.8% तक है। नेक्स्ट हम बात करें एरिया एंड प्रोडक्शन की, तो भाई एरिया और प्रोडक्शन देखो, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एरिया और सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन हमारा भारत ही करता है। इंडिया की जो रैंक है मैंगो के प्रोडक्शन में और एरिया में वो नंबर वन है पूरे वर्ल्ड में। वहीं अगर हम इंडिया में स्टेट की बात करें तो अभी तक आंध्र प्रदेश था, लेकिन अब उत्तर प्रदेश नंबर वन स्टेट बन गया है प्रोडक्टिविटी में भी और प्रोडक्शन में भी। टोटल 23.5%, 58% का शेयर है, यानी पूरे इंडिया में जितना भी आम का उत्पादन हो रहा है उसका 23.58% प्रोडक्शन अकेला उत्तर प्रदेश कर देता है। तो उत्तर प्रदेश अभी नंबर वन स्टेट है, फर्स्ट पोजीशन पर आता है आम के उत्पादन में, और आंध्र प्रदेश हो गया सेकंड नंबर पर। पहले आंध्र प्रदेश नंबर वन पर हुआ करता था। अब बढ़ते हैं भाई इसके क्लाइमेट पर। <laughs> ज़्यादा फालतू की बात नहीं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें उन पर फोकस करेंगे। ये एक ट्रॉपिकल फ्रूट है। कैसा है भाई? ट्रॉपिकल। ट्रॉपिकल से मतलब होता है, ये क्लाइमेट की अगर हम बात करें तो यूजुअली भारत के अंदर तीन प्रकार के क्लाइमेट होते हैं। एक ऐसी जगह जहां पर बहुत ज़्यादा गर्मियां पड़ती हैं, औसतन गर्मियों का ही मौसम रहता है साल भर, सर्दियां पड़ती हैं लेकिन सर्दियों में भी उतनी ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती, गर्मियां डोमिनेट करती हैं, उसको कहते हैं ट्रॉपिकल क्लाइमेट, जहां पर यूजुअली गर्मियां डोमिनेट करती हैं। एक होती है जहां पर ठंड बहुत ज़्यादा होती है, जिसको कहते हैं हम लोग टेम्परेट क्लाइमेट।
तो जहाँ पर ठंड, जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, यहाँ पर सर्दियों, गर्मियों में जाओ तो भी सर्दियाँ इसी लगती हैं, तो वो टेम्परेट रीजन हो गए। एक होते हैं ट्रॉपिकल, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, ये ट्रॉपिकल रीजन में आते हैं। इसके अलावा हम बात करें, एक होता है इनके बीच का सब ट्रॉपिकल रीजन, जहाँ पर सर्दियाँ गर्मियाँ दोनों बराबर से ही पड़ती हैं। तो तीसरा होता है एक सब ट्रॉपिकल। तो भाई आम जो है वो किस तरह के का है, ट्रॉपिकल का है कि सब ट्रॉपिकल का है कि टेम्परेट का है? आम जो है वो एक ट्रॉपिकल फ्रूट है, समझ आ गया। आइडियल टेम्परेचर की हम बात करें आम के लिए तो वो है 24 से 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर। इतने टेम्परेचर के बीच में आम की खेती बहुत अच्छे से हो जाती है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्लावरिंग के टाइम का, कि भाई जब आम के अंदर फूल आते हैं तो उस समय ब्राइट सनशाइन होनी चाहिए, चमकदार सूरज की रोशनी आनी चाहिए और कम से कम ह्यूमिडिटी होनी चाहिए, कम से कम। इस तरह का अगर एनवायरनमेंट फ्लावरिंग के टाइम पर मिलता है, फूल आने के टाइम पर मिलता है, तो वो आम की खेती के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। मिट्टी की बात करें तो आम की खेती ऑलमोस्ट सभी प्रकार की मिट्टी में हम कर सकते हैं, बस एक शर्त है कि वहाँ पर अच्छा ड्रेनेज होना चाहिए। और जब हम अच्छे ड्रेनेज की बात कर रहे हैं तो पर एक सॉइल है जिसमें अच्छा ड्रेनेज नहीं होता और वो है ब्लैक कॉटन सॉइल या फिर कहें क्ले सॉइल। तो जो ब्लैक कॉटन सॉइल है या जो क्ले सॉइल है उसमें ड्रेनेज अच्छा नहीं होता, इसलिए वो सॉइल अनसूटेबल होती है। तो आम की खेती के लिए क्ले सॉइल या ब्लैक कॉटन सॉइल को अवॉइड करना चाहिए। ऑप्टिमम पीएच की अगर हम बात करें तो साढ़े पाँच से साढ़े सात रहता है। आगे बढ़ें, आते हैं इसके प्रोपागेशन पर। देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि आम के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है लेकिन हम उसका इस्तेमाल नहीं करते। आम के अंदर, आम छोड़िए, ऑलमोस्ट जितने भी फल हैं, कुछ एक हाथ को छोड़ करके, जैसे पपीता हो गया, पपीते के अंदर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूज करते हैं, मतलब वहां पर जो खेती होती है पपीते की वो बीज के द्वारा होती है, सीड से होती है। लेकिन ऑलमोस्ट पपीते को छोड़ दें, एक हाथ दो फल और होंगे उनको छोड़ दें, तो जितने भी फल हैं आपके उन सब में खेती एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से होती है, मतलब बीज से खेती नहीं करते, सीड से खेती नहीं करते, वहां पर वेजिटेटिव पार्ट का यूज किया जाता है, मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो आम के अंदर भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। और भारत के अंदर एक बहुत बड़ा भारत है, अलग अलग रीजन में अलग अलग मेथड यूज करते हैं। जैसे नॉर्थ इंडिया की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो कमर्शियल प्रोपागेशन मेथड है वो बीनियर ग्राफ्टिंग है। वहीं अगर साउथ इंडिया की बात करूं तो वहां पर जो कमर्शियल मेथड है वो इनार्चिंग है। अभी एक बड़ा कहा कि भाई मोस्ट एफिशिएंट, रैपिड और इकोनॉमिक मेथड भी है, वो है आपका एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग, जिसको हम लोग स्टोन ग्राफ्टिंग भी कहते हैं। तो ये तीन तरीके आप लोग याद रखिएगा, बीनियर ग्राफ्टिंग, इनार्चिंग और एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग, जिसको स्टोन ग्राफ्टिंग भी कहते हैं। और कहाँ कहाँ पर कौन सी चीज़ें यूज होती हैं, जैसे नॉर्थ इंडिया के अंदर बीनियर ग्राफ्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, साउथ इंडिया के अंदर इनार्चिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, और सबसे अच्छा इकोनॉमिक, रैपिड और एफिशिएंट मेथड है तो वो आपका एपिकोटाइल या स्टोन ग्राफ्टिंग है।
अब बात करें यहाँ पर हम प्लांटिंग टाइम की। यूजुअली प्लांटिंग टाइम इसका जून जुलाई रहता है, ठीक है। प्लांटिंग स्पेस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। आम का जो पेड़ है, आम का जो बगीचा है, वो कितनी दूरी पर लगाना चाहिए, एक पेड़ से दूसरे पेड़ की दूरी कितनी होनी चाहिए। आम के पेड़ आपने औसतन देखे ही होंगे, काफ़ी बड़े होते हैं, इसलिए दूरी भी काफ़ी ज़्यादा रखनी पड़ती है और वो दूरी है दस मीटर की। प्लांट टू प्लांट और रो टू रो की जो दूरी है आम के पेड़ के, वो दस मीटर की रखी जाती है। लेकिन अब आम की कुछ ऐसी वैरायटी भी हो गई है जिनकी कैनोपी काफ़ी सक्रिय है और प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा है, तो डिस्टेंस काफ़ी कम हो गई है, जिसको हाई डेंसिटी प्लांटिंग कहते हैं। हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए एक वैरायटी का बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो है अम्रपाली वैरायटी। इस पर आईएमपी लगा लीजिए, कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है और आगे भी आता रहेगा। अम्रपाली वैरायटी, अब तो बहुत सारी और वैरायटी डेवलप हो गई है, लेकिन अम्रपाली अपने आप में एक फेमस वैरायटी है। तो अम्रपाली वैरायटी के लिए हाई डेंसिटी प्लांटिंग का यूज होता है। इस वैरायटी में दस मीटर की डिस्टेंस रखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर ढाई मीटर की डिस्टेंस ही काम हो जाता है। केवल ढाई मीटर की डिस्टेंस रखी जाती है प्लांट टू प्लांट और रो टू रो अम्रपाली वैरायटी में, वैसे दस मीटर रखी जाती है। और आगे बढ़े, हाँ अब आते हैं वैरायटी। हॉर्टिकल्चर में अगर सबसे ज़्यादा कोई परेशान है तो वो वैरायटियों को लेकर के परेशान है। हॉर्टिकल्चर में सब कुछ आसान है, केवल वैरायटी को छोड़ करके। बच्चों पर बस वैरायटी याद नहीं होती, बच्चे छोड़िए टीचरों पर वैरायटी याद नहीं होती, वो खुद कंफ्यूज होते हैं। कई बार तो एक ही वैरायटी कई क्रॉप के लिए, मतलब सेम नाम है, वही नाम आम का भी है, आम की वैरायटी के लिए वही नाम सब वेजिटेबल में किसी वैरायटी के लिए रहता है, तो बहुत कंफ्यूजन होता है। और सबसे ज़्यादा दिक्कत देने वाली चीज़ें जो हैं हॉर्टिकल्चर में वो वैरायटी है। तो इन पर थोड़ा विशेष फोकस करना, याद करने का कोई ट्रिक नहीं है, बस एक ही है, रेगुलर रिवीजन। बार बार इसको पढ़ो, वैरायटी याद नहीं होती तो चार्ट बनाओ, जहां आप पढ़ते हो, जिस रूम में पढ़ते हो उस रूम में चार्ट बना करके चिपका लो, रोज़ उस पर एक नज़र डालो, रोज़ उसको पढ़ो, धीरे धीरे याद हो जाती है। और कोई तरीका नहीं है वैरायटी याद करने का। कम समय में आप सोचो कि मैं भाई एक दो घंटे में पूरी वैरायटी पढ़ लूँ, नहीं याद हो पाएंगी, कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन हो जाएगा। समय लगता है वैरायटी याद करने में। तो आम की वैसे तो बहुत सारी वैरायटी है, लेकिन हम कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटी की बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अल्फांजो, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी मानी जाती है आम की। कहते हैं कि भाई आम हमारे, मैं अगर जिस जगह पर रहता हूँ वहाँ पर बस ये दो तरह के आम है, एक अल्फांजो और एक आता दशहरी। जिसने, चलो हमारे यहाँ तो अल्फांजो चलो छोड़ो, दशहरी आम का इतना क्रेज है कि जिसने दशहरी आम नहीं खाया उसने मान लीजिए आम खाया ही नहीं है कभी। लेकिन फिर भी इसका ये बड़ा क्रेज है, ये भी बहुत बिकते हैं मार्केट में कि भाई जिसने अल्फांजो नहीं खाया उसने आम क्या खाया फिर। अल्फांजो मतलब आम, आम मतलब अल्फांजो, ये इतना ज़्यादा फेमस है अल्फांजो वैरायटी। सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट क्वालिटी की वैरायटी जो है ना वो यही है। सबसे ज़्यादा दूसरे देशों में भेजाने भेजने वाला जो आम है वो आपका यही है अल्फांजो, ठीक है। सबसे ज़्यादा कैरोटिनॉइड कंटेंट भी इसी के अंदर पाया जाता है। बस इसके अंदर एक ही दिक्कत है कि ये स्पॉन्जी टिश्यू के लिए ससेप्टेबल है। बताएंगे भाई स्पॉन्जी टिश्यू क्या होती है। स्पॉन्ज समझते हो ना, स्पॉन्ज घर में आप लोग देखना बर्तन धोने के लिए जो स्पॉन्ज यूज़ किया जाता है, बिल्कुल इसका जो टिश्यू होता है अंदर से वो ऐसा स्पॉन्जी हो जाता है। कई बार आपको भी देखने को मिला होगा, आप लोग भी मार्केट से खरीद के लाए होगे, जब उसको काटोगे तो अंदर मिलता है स्पॉन्जी टाइप का। तो बस ये स्पॉन्जी टिश्यू के लिए बहुत ज़्यादा ससेप्टेबल, बाकी की वैरायटी बहुत शानदार है। इसको हाफोज और बादामी के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर बॉम्बे ग्रीन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बॉम्बे ग्रीन के अंदर हाईएस्ट विटामिन सी पाया जाता है। ये एक अर्लीस्ट वैरायटी है नॉर्थ इंडिया के अंदर। और बॉम्बे ग्रीन में सबसे बड़ी दिक्कत है कि ये मैंगो फार्म, मैंगो माल फार्मेशन के लिए ससेप्टेबल है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको याद रखिएगा। मैंगो माल फार्मेशन के लिए ससेप्टेबल है बॉम्बे ग्रीन। उसके बाद हम बात करें बैगनपल्ली, इस पर भी आईएमपी लगाइए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बैगनपल्ली मोस्ट कमर्शियल वैरायटी है आंध्र प्रदेश की। वहां पर ये इतनी ज़्यादा पॉपुलर है कि आंध्र प्रदेश को इस बैगनपल्ली के लिए जीआई टैग भी मिला हुआ है। वहां पर इसको बनेशन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हम बात करें चौसा, सबसे मीठी वैरायटी, आम की सबसे मीठी वैरायटी चौसा है, स्वीटेस्ट वैरायटी है। ये एक लेट वैरायटी है और यूजुअली नॉर्थ इंडिया में ग्रो की जाती है। और देखो भाई दशहरी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है भाई हमारे यहाँ पर तो ये है कि आम में दशहरी नहीं खाया तो आपने कुछ नहीं खाया। सबसे ज़्यादा आम अगर हमारे यहाँ, हमारे वाले जो क्षेत्र है इस तरफ, वहाँ पर सबसे ज़्यादा आम अगर घर में कोई आता है तो वो दशहरी ही आता है। सबसे ज़्यादा पॉपुलर है दशहरी हमारे यहाँ पर। तो मोस्ट पॉपुलर वैरायटी है नॉर्थ इंडिया के अंदर और ये अल्टरनेट बियरर है। ये इसकी बड़ी सब समस्या, समस्या है, अल्टरनेट बियरर। इसके पेड़ में एक साल फल आते हैं, एक साल फल नहीं आते, अल्टरनेट बियरर है ये। इसके अलावा एक केसर वैरायटी, इसका नाम केसर क्यों पड़ा? केसर बिल्कुल वही है सेफ्रॉन, क्योंकि इसका जो फ्लेवर है वो सेफ्रॉन जैसा है, तो सेफ्रॉन फ्लेवर होने की वजह से इसका नाम केसर पड़ गया। ये बहुत ही अच्छी प्रोसेसिंग क्वालिटी वाली वैरायटी है और काफ़ी पॉपुलर है गुजरात के अंदर। और देखिए हम यहाँ पर आते हैं लंगड़ा वैरायटी पर। लंगड़ा वैरायटी एक नॉर्थ इंडियन वैरायटी है, ये भी एक अल्टरनेट बियरर है और इसके अंदर टर्पेंटाइन फ्लेवर आता है। ये याद रखिएगा, दो फ्लेवर है, एक सेफ्रॉन फ्लेवर जो केसर वैरायटी के अंदर है और एक टर्पेंटाइन फ्लेवर जो लंगड़ा वैरायटी के अंदर है। आगे बढ़े, मधुलिका, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है मधुलिका, और एक और वैरायटी है निरंजन। ये दो वैरायटी याद रखना, ये ऑफ सीजन वैरायटी है। जब कोई भी आम मार्केट में नहीं मिलेगा तब ये आम आपको मिल जाएंगे। एक मधुलिका जो कि ऑफ सीजन वैरायटी है और काफ़ी मोस्ट प्रिकॉशियस वैरायटी भी है, और दूसरी एक वैरायटी है निरंजन। ये निरंजन भी ऑफ सीजन वैरायटी है जो यूजुअली अक्टूबर के महीने में आपको मिल जाएगी। और देखें भाई नीलम, बहुत बढ़िया, इस पर तो डबल आईएमपी लगा लो। क्यों लगाना है भाई डबल आईएमपी? हमारी पत्नी का नाम है नीलम, तो हमने तो लगा ही दिया, आप तीन बार लगा देना, आपकी मैडम का नाम नीलम है। <laughs> ठीक है, तो ये भाई आइडियल है लॉन्ग ट्रांसपोर्ट के लिए, लंबी दूरी ले जाने के लिए <laughs> नीलम जो है वो अच्छी वैरायटी है। रेगुलर बियरर है भाई, अल्टरनेट बियरर नहीं है, यहाँ नीलम है, अल्टरनेट नहीं है, रेगुलर बियर है, हर साल फल आते हैं। और two crops in a year, एक साल में दो बार फल दे देती हैं, वाह वाह। और लेट वैरायटी है, चलो कोई नहीं, लेट वैरायटी है, कोई दिक्कत नहीं है।
आगे बढ़े भाई, रोसिका ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। म्यूटेंट वैरायटी कौन सी है आम की? रोसिका वैरायटी। रोमानी ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, एप्पल जैसी दिखने वाली वैरायटी। अगर एप्पल के साथ इस आम को रख दें, इस रोमानी वाले को, ये जो रोमानी है इस आम को अगर एप्पल के साथ रख दें तो आप पहचान नहीं पाओगे कि भाई एप्पल है कि आम है, एक जैसी लगती है, बिल्कुल एप्पल जैसी दिखती है। ये देखिए फोटो भी लगा रखा है। तो एप्पल शेप्ड वेराइटी है कौन सी? रोमानी। एक वैरायटी है जेबियर, इसके अंदर सबसे ज़्यादा टीएसएस पाया जाता है, इसी पर क्वेश्चन आता है, वो है 24.8%। ये तो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी हो गई। अब बात करते हैं इसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट हाइब्रिड। अब देखो हाइब्रिड आज की डेट में न जाने कितने हाइब्रिड डेवलप हो चुके हैं, लेकिन हम बात करेंगे कुछ मोस्ट पॉपुलर हाइब्रिड की। सबसे पहला हाइब्रिड ये देखिए, सबसे पहला हाइब्रिड है रत्ना। सबसे पहला हाइब्रिड कौन सा? रत्ना। ध्यान रखना इसमें एक चीज हमेशा ध्यान रखना, पेरेंट जो आप याद करते हो, जैसे रत्ना है तो रत्ना किसके क्रॉस से बना है? ये बना है नीलम और अल्फांजो के क्रॉस से। तो आपको इसी पैटर्न में याद रखना पड़ेगा। आप इसको अल्फांजो इंटू नीलम नहीं लिखना, बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी आपने अगर इसको अल्फांजो इंटू नीलम लिख दिया। Neelam into Alphonso equals to Ratna है, हमेशा इस बात को याद रखना। पहले नीलम लिखा है, फिर अल्फांजो है, फिर रत्ना। अगर आपने इसको पलट दिया ना तो फिर रत्ना नहीं होगा, फिर कुछ और ही हो जाएगा। तो इसको याद रखना बिल्कुल इसी पैटर्न में, नीलम और अल्फांजो का क्रॉस रत्ना है। इसको शॉर्ट में एन ए आर, नार के नाम से याद रखना, N for Neelam, A for Alphonso, R for Ratna, ऐसे याद रखना। फिर एक दशहरी और नीलम, दशहरी और नीलम का क्रॉस कराओगे तो बनेगी अम्रपाली। ये वही अम्रपाली है हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए, ठीक है। तो इसका आप डीएनए याद रखो, short trick DNA, D for Dasheri, N for Neelam, A for Amrapali, D for Dasheri, N for Neelam और ए फॉर अम्रपाली, डीएनए। अब जैसे मैंने कहा ना कि भाई इसको आप ऐसे ही पैटर्न में याद रखोगे, पहले दशहरी आएगा फिर नीलम आएगा, दशहरी और नीलम का क्रॉस कराया तो अम्रपाली है। अगर मैं कहूँ सर इसको उल्टा कर दो तो क्या दिक्कत है, बात तो वही है ना, उल्टा कर दोगे ना तो नीलम और दशहरी, देखो वही है, दशहरी और नीलम है तो अम्रपाली है। लेकिन अगर मैंने इसको उल्टा कर दिया, नीलम और दशहरी कर दिया, तो फिर वैरायटी बन गई मल्लिका, वैरायटी बन गई क्या, मल्लिका। इसको याद रखो एनडीएम, एनडी, एनडीएम, नीलम और दशहरी के क्रॉस से क्या बन रहा है आपका, मल्लिका बन रहा है। अच्छा यहां पर देखो भाई क्या था, नीलम इंटू अल्फांजो, क्या बन रहा था भाई, रत्ना बन रहा था। इसको मैं आपको ऐसे समझाऊं, देखो भाई नीलम का क्रॉस कराया हमने किससे, अल्फांजो के साथ, तो क्या बना भाई यहां पर वैरायटी बन गई रत्ना। अब ये जो रत्ना वैरायटी बनी है ना, इस रत्ना वैरायटी का अगर मैं बैक क्रॉस करा दूं, इस रत्ना वैरायटी का अगर मैं बैक क्रॉस करा दूं इस अल्फांजो के साथ, तो यहां पर वैरायटी बन जाएगी सिंधु। कौन सी वैरायटी बन जाएगी भाई, सिंधु। रत्ना और अल्फांजो का क्रॉस करवाकर कौन सी वैरायटी बन गई, सिंधु। सिंधु जो है वो वर्ल्ड की सबसे पहली सीडलेस वैरायटी है, याद रखिएगा। अच्छा ये वाले पॉइंट पर आते हैं कि सर ये ऐसा क्यों हो रहा है, दशहरी और नीलम का क्रॉस कराया अम्रपाली, लेकिन इसको उल्टा लिख दिया तो मल्लिका बन गई, ऐसा क्यों? देखो यहां पर सारा कुछ काम करता है, साइटोप्लाज्म का रोल होता है। जैसे मैं बात करूं दशहरी और नीलम का, जगह इसको साफ कर लीजिए, समझ में आ गया। नीलम और अल्फांजो, नीलम और अल्फांजो की क्रॉस से बना रत्ना। अब रत्ना का बैक क्रॉस करा दो अल्फांजो के साथ तो बन जाएगा सिंधु। जरा Ratna into Alphonso equals to Sindhu. तो सिंधु क्या है, एक बैक क्रॉस वेराइटी है रत्ना की और अल्फांजो की, क्योंकि रत्ना का पेरेंट अल्फांजो ही है। ये रत्ना जो है वो उसका एक पेरेंट अल्फांजो है, तो रत्ना का क्रॉस हमने उसके पेरेंट के साथ ही करा दिया, बैक क्रॉस करा दिया, तो बन गई सिंधु। अब देखो मैं इस चीज को समझो आप भाई, एक तरफ है अपना दशहरी, एक तरफ है अपना नीलम। अब मान लीजिए दशहरी और नीलम का हम क्रॉस करवा रहे हैं, जब भी दो वैरायटी के बीच में क्रॉस कराते हैं तो एक को लेना पड़ेगा मेल और दूसरे को लेना पड़ेगा फीमेल, सीधी सी बात है। तो मान लीजिए इसको ले रहे हैं अपन फीमेल और इसको ले रहे हैं अपन मेल। हमेशा याद रखना कभी भी क्रॉस लिखे जाते हैं ना तो पहले हमेशा फीमेल को लिखा जाता है। जैसे ये है नीलम इंटू अल्फांजो, मतलब नीलम यहाँ पर फीमेल है और वो मेल है, ठीक है। हमेशा मेल को, सॉरी फीमेल को पहले लिखते हैं फिर मेल को लिखते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा दशहरी इंटू नीलम, तो दशहरी को हमने लिया है क्या फीमेल और नीलम को लिया है क्या मेल। अब जो मेल है वो क्या बनाता है, पॉलन, और पॉलन के अंदर होता है सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियाई। पॉलन के अंदर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियाई होता है जो मेल गैमीट होता है। और जो दशहरी है ये है फीमेल, ये क्या बनाएगा, एग, और एग के अंदर न्यूक्लियाई भी होता है, साथ में एग का साइटोप्लाज्म भी होता है। तो जब इस एग का और पॉलन का क्रॉस होगा, फ्यूजन होगा, तो यहाँ पर बनेगा जाइगोट, और इस जाइगोट से बन जाएगा एम्ब्रियो, और इस एम्ब्रियो से बन जाएगा प्लांट। अब बताओ कि ये जो प्लांट बना है इस प्लांट का साइटोप्लाज्म कहाँ से आया? तो ये जो प्लांट बना है इस प्लांट का साइटोप्लाज्म कहाँ से आया? ऑब्वियसली बात है इस प्लांट का साइटोप्लाज्म इसके मदर से आया, इसके फीमेल पेरेंट से आया, क्योंकि साइटोप्लाज्म सिर्फ एग से आता है, पॉलन से साइटोप्लाज्म नहीं आता। तो साइटोप्लाज्म कहाँ से आया? एग से आया है, अंडे से आया है। और एग कहाँ से आएगा? फीमेल से आएगा। यानी इस प्लांट का जो साइटोप्लाज्म होगा वो मदर का होगा। अब साइटोप्लाज्म है तो इस साइटोप्लाज्म के अंदर भाई माइटोकॉन्ड्रिया भी होंगे, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट भी होंगे, और माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट होंगे तो उनका खुद का डीएनए भी होगा, और वो डीएनए होगा तो वो कोई ना कोई कैरेक्टर को कंट्रोल करेगा, कोई ना कोई कैरेक्टर को कंट्रोल करेगा। अब मैं इसको अपोजिट कर दूं, उल्टा कर दूं, ये दशहरी और नीलम था, अब मान लीजिए मैं उल्टा कर देता हूं, अब मैं कर देता हूं नीलम और दशहरी, यानी कि अब नीलम हो गया फीमेल और दशहरी हो गया मेल। अब दशहरी जो मेल है उसमें से सिर्फ क्या आएगा, न्यूक्लियाई आएगा, यानी मेल गैमीट आएगा, और जो नीलम दशहरी है उसमें से क्या आएगा, एग, और एग के अंदर न्यूक्लियाई प्लस साइटोप्लाज्म दोनों चीजें होंगी। अब जब यहां से जायगोट बनेगा और फिर उस जायगोट से एम्ब्रियो बनेगा और उस एम्ब्रियो से जो प्लांट बनेगा, इस प्लांट का साइटोप्लाज्म बताओ काय का है? इस प्लांट के अंदर अब साइटोप्लाज्म काय का होगा, दशहरी का, सॉरी इसका नीलम का होगा। यहां पर जो साइटोप्लाज्म है वो किसका है, नीलम का है, और यहां पर जो साइटोप्लाज्म है वो किसका है, आपका दशहरी का है।
तो यहाँ पर दशहरी का साइटोप्लाज्म यानी कि दशहरी के साइटोप्लाज्म के डीएनए, माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट के डीएनए से कुछ कैरेक्टर आएंगे। यहाँ पर नीलम का साइटोप्लाज्म होगा तो नीलम का जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर डीएनए अलग होगा, माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट का, तो उससे कुछ अलग कैरेक्टर बनेंगे। तो इसको कहते हैं साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस। जब भी साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस होता है ना तो रेसिप्रोकल क्रॉसेस जो होते हैं वो मतलब सेम ट्रेट को एग्जिबिट नहीं करते। जहां पर साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस नहीं होगा वहां पर आप बदल सकते हो, लेकिन यहाँ पर साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस होने की वजह से, मतलब यहाँ पर साइटोप्लाज्म के अंदर जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट है उनके डीएनए से भी कुछ ना कुछ कैरेक्टर आ रहे हैं, इस वजह से यहाँ पर इसको रिवर्स करने पर नई वैरायटी बन रही है। तो दशहरी और नीलम का क्रॉस कराया तो अम्रपाली बना। अब ये जो अम्रपाली बना है, इस अम्रपाली के अंदर साइटोप्लाज्म किसका है? दशहरी का है, ठीक है। नीलम इंटू दशहरी, इसका जब क्रॉस कराया तो मल्लिका बना, यानी इस मल्लिका के अंदर जो साइटोप्लाज्म है वो अब नीलम का है। समझ आ गया? ये है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हाइब्रिड है, इसके अलावा बहुत सारे हाइब्रिड है, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग याद रखिएगा। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं अपन मैच्योरिटी इंडेक्स पर। पहचाने कैसे भाई आम हमारा पक चुका है? दो तरीके हैं। एक जो मोस्ट पॉपुलर है वो तो है भाई आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी सबसे ज़्यादा भरोसेमंद है। स्पेसिफिक ग्रेविटी चेक कर लीजिए, जैसे अल्फांजो के अंदर 1.01 से लेकर 1.02 तक होती है अल्फांजो के अंदर, पता चल जाएगा आपका आम पक चुका है। इसके अलावा एक टपका स्टेज होती है। <laughs> कौन सी स्टेज भाई? टपका स्टेज। जब एक या दो आम अपने आप ही पेड़ से नीचे गिर जाए, जब एक या दो आम अपने आप ही नेचुरल तरीके से पेड़ से नीचे गिर जाए तो उसको कहते हैं टपका स्टेज। इस टपका स्टेज से भी आप पहचान सकते हैं कि भाई आम नीचे गिरना शुरू हो गए, मतलब वो पक चुके हैं। अब बात करें यहाँ पर हार्वेस्टिंग की और स्टोरेज की। मैंगो जो है उसके जो फल है वो फ्रूट सेटिंग के बाद से 90 से 100 दिन के अंदर पक के तैयार होते हैं। जैसे जो आपका फूल है, अब फूल से जैसे वो फ्रूट बनेगा, छोटे जब फ्रूट बन जाते हैं, वहां से आम कब मैच्योर होगा? 90 से 100 दिन बाद। हार्वेस्टिंग यूजुअली मार्च से अगस्त के महीने तक हम करते हैं। स्टोरेज वाला याद रखना कि आम को स्टोरेज करने का तरीका 13 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर सबसे बढ़िया माना जाता है। याद रखना मैं यहाँ पर राइप वाले की बात कर रहा हूँ, पके हुए आम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। 13 डिग्री सेल्सियस और ह्यूमिडिटी पिचासी से पंचानवे परसेंट तक होनी चाहिए। अब आते हैं वही इंपॉर्टेंट डिसीज, उसके बाद कुछ फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर पढ़ लेंगे, फिर कुछ इंसेक्ट पेस्ट और आम अपना खत्म। सबसे पहले हम बात करें पाउडरी मिल्ड्यू। दो चीजें याद रखना, एक तो इसका causal organism Oidium mangiferae. Powdery mildew सबसे पता है भाई, हमेशा याद रखना सल्फर वाले जो जितने भी फंजीसाइड है उनका स्प्रे कर दो, पाउडरी मिल्ड्यू को आप रोक सकते हो, जिसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है कैरेथिन। बड़ा बार वो कई बार इससे क्वेश्चन आया कैरेथिन से। एक है यहाँ पर एंथ्रेक्नोज। एंथ्रेक्नोज यूजुअली पत्तियों में तो होता ही होता है, लेकिन जब फलों को अपन स्टोर करके रख देते हैं तब बहुत ज़्यादा एंथ्रेक्नोज परेशान करता है। इस तरह के स्पॉट बन जाते हैं एंथ्रेक्नोज पर और आम खाने लायक नहीं रहता। ये ह्यूमिड वाले रीजन और जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पर ये इसका प्रकोप सबसे ज़्यादा देखा जाता है और स्टोर्ड मैंगो जो रहते हैं ना उन पर ज़्यादा अटैक करता है। ये होता है आपका कोलेटोट्राइकम ग्लियोस्पोरॉइड से, ये इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कॉजल ऑर्गेनिज्म और उसके कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स पर आते हैं और कभी-कभी उसके मैनेजमेंट पर अगर वो यूनिक है तो।
जैसे पाउडरी मिल्ड्यू के लिए कैरेथिन, ये सिर्फ इसमें नहीं, जितनी भी डिसीज पाउडरी मिल्ड्यू की होती है उन सब में कैरेथिन का यूज आप कर सकते हो। तो कॉजल ऑर्गेनिज्म तो आपको याद रखना ही रखना है हर एक डिसीज का। उसके बाद हम बात करें माल फार्मेशन। अब देखो माल फार्मेशन की एक समस्या है, <coughs> कई जगह पर माल फार्मेशन को बताया गया है कि भाई ये एक फंगल डिसीज है, फंजाई से होने वाली डिसीज है। कई जगह पर बताया गया है कि ये एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, फंगस से नहीं होती है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर से होती है। हम दोनों चीज़ों को लेकर के चल लेते हैं। अगर फंजाई की बात करें तो फंजाई है यहाँ पर फ्यूजेरियम, फ्यूजेरियम के अलग अलग स्पीसीज हैं जो इसको करते हैं, जिसमें मोस्ट कॉमन है फ्यूजेरियम मोनेलिफॉर्म, ये फंजाई से होता है। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की बात करें तो लो टेम्परेचर की वजह से ये मैंगो माल फॉर्मेशन होता है। यूजुअली जो वेजिटेटिव पार्ट होते हैं और जो फ्लोरल होता है वो बंची टॉप अपीयरेंस, इस तरह का अपीयरेंस नजर आता है, पूरे की पूरे जो फ्लावर होते हैं वो डिफॉर्म्ड हो जाते हैं, बंची टॉप अपीयरेंस यहाँ पर नजर आता है। मोस्ट ससेप्टेबल, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, आईएमपी लगा लीजिए। माल फॉर्मेशन के लिए जो मोस्ट ससेप्टेबल वैरायटी है वो बॉम्बे ग्रीन है। इसके अलावा एक और है चौसा, इसको भी आप याद रखिएगा। फिर आते हैं अपन फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर में, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका ब्लैक टिप। इस तरह के देखिए टिप नजर आते हैं, ब्लैक टिप। <coughs> इसके भी दो कारण हैं, एक तो बोरॉन की कमी से होता है, दूसरा ईंटों की चिमनी आपने देखी होगी, ईंटों को पकाने वाली जो चिमनी होती है, यहाँ पर ईंटों का भट्टा कहते हैं या ईंटों को चिमनी कहते हैं, इससे जो धुआं निकलता है ना, इस धुएं की वजह से भी ब्लैक क्लिंस हो जाता है, सॉरी ये ब्लैक टिप डिसीज हो जाती है। इसको तो इंग्लिश में कहते हैं ब्लैक <coughs> ब्रिक क्लिंस। भाई इनका जो धुआं होता है ना, इनके धुएं में carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, acetylene, ये सारी चीज़ें इसके अंदर भर भर के पाई जाती हैं। Carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, acetylene, यही वो हार्मफुल केमिकल है जिसकी वजह से ये ब्लैक टिप डिसीज होती है, या फिर बोरॉन की कमी से होती है। अगर बोरॉन की कमी से हो रही है तो यूजुअली बोरेक्स का स्प्रे कर दो, और अगर इसके धुएं से हो रही है, ईंटों की पकने वाली जो चिमनी होती है उसके धुएं से हो रही है, तो कोशिश ये करो कि आपने आम के बगीचे को उस ईंटों के धुएं से, मतलब जहां पर ईंटें पकाई जा रही हैं वो जो ब्रिक क्लिंस है उससे एक किलोमीटर की दूरी बना के रखें। कितनी? एटलीस्ट एक किलोमीटर की दूरी उसके डायमीटर में उसे बना करके रखें, तो आप इस ब्लैक टिप डिसीज से बच सकते हो। नेक्स्ट हम बात करें स्पॉन्जी टिश्यू। देख रहा भाई स्पॉन्जी टिश्यू जो आपको बताया था मैंने, स्पॉन्जी टिश्यू अल्फांजो के केस में मोस्ट ससेप्टेबल वैरायटी अगर देखी जाए तो वही है। इस तरह का देखो भाई, इस तरह के आपको अंदर देखने को मिलता है स्पॉन्जी, स्पंज जैसा फॉर्मेशन हो जाता है, एक तरह से जो टिश्यू है वो अंदर ही अंदर टूट जाता है, इसलिए इसको इंटरनल ब्रेकडाउन भी कहा जाता है। इंटरनल ब्रेकडाउन बाहर से देखने में एकदम बढ़िया रहता है, लेकिन अंदर से वो पूरी तरह से बेकार हो जाता है, इसलिए इसको इंटरनल ब्रेकडाउन भी कहा जाता है। ये होता है भाई सॉइल हीट कन्वेक्शन की वजह से, जब ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, हाई टेम्परेचर होता है, तब इस तरह का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर सामने निकल करके आता है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर क्लस्टरिंग या फिर झुमका। यहाँ पर पूरा की पूरा, जैसे लड़की अपने कानों में झुमका पहनती है ना, ठीक बिल्कुल उसी तरह का एक झुमका जैसा फॉर्मेशन हो जाता है, जिसको कहते हैं क्लस्टरिंग डिसीज। ये बेसिकली बहुत कम टेम्परेचर हो जाए उसकी वजह से, या इम्प्रॉपर पॉलिनेशन हो, या पुअर फर्टिलाइजेशन हो, फर्टिलाइजेशन अच्छे से ना हो, पॉलिनेशन ठीक से ना हो, या फिर टेम्परेचर कम रह जाए, तब उस कंडीशन में क्लस्टरिंग डिसीज, जिसको हम झुमका डिसीज भी कह सकते हैं। ये भी एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है।
नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर कुछ पेस्ट की, तो एक है आपका मैंगो मिलीबग। मैंगो मिलीबग का साइंटिफिक नेम ड्रोसिचा मैंजीफेरा, ये एक मेजर पेस्ट है मैंगो का। आप देखो भाई बड़ा इंपॉर्टेंट है आपका ये ग्रीस बैंडिंग, इसके प्रिवेंशन की हम बात करें ग्रीस बैंडिंग। ये जो आप देख रहे हो ना मैंगो मिलीबग फोटो के अंदर, ये क्रीपिंग वाले इंसेक्ट है, मतलब रेंग के चलते हैं ये। अब जहाँ पर भी स्लिपरी स्टेज आएगी, मतलब सॉरी स्लिपरी सरफेस होती है, जैसे मान लीजिए यहाँ जगह है, यहाँ देख लेते हैं, ये अपने आम का पेड़ है, ठीक है, ये अपनी ज़मीन हो गई। अब ये जो मैंगो मिलीबग है वो यहाँ पर है, ज़मीन पर है, ठीक है। अब वो इसको इन्फेक्ट कब पहुँचाएंगे, जब इसके ऊपर चढ़ पाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं कि भाई जो मैंगो का तना है ना, ये जो मैंगो की जो मेन ब्रांच है, यहाँ पर ज़मीन से 40 सेंटीमीटर सॉरी 30 सेंटीमीटर ऊपर, ज़मीन से 30 सेंटीमीटर ऊपर यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ग्रीस बेंडिंग कर देते हैं। ग्रीस समझते हैं ना, ग्रीस जो अपन साइकिलों के टायर सॉरी चेन वगैरह में यूज़ करते हैं, अपने कार वगैरह में, मोकल व्हीकल में, ग्रेट अपने जो घर के दरवाजे वगैरह होते हैं ग्रीस लगाते हैं, वही ग्रीस है। तो ग्रीस हम लोग लगा देते हैं यहाँ पर, 30 से 40 सेंटीमीटर मोटी पट्टी बना देते हैं यहाँ पर एक ग्रीस की, ठीक है। ज़मीन से 30 सेंटीमीटर ऊपर 30 से 40 सेंटीमीटर एक मोटी पट्टी बना देते हैं ग्रीस की, मतलब ग्रीस का लेप लगा देते हैं, या पॉलीथीन भी लगा सकते हो आप। अब इससे क्या होता है भाई, ये जो इंसेक्ट है ना, ये आपके मिलीबग, ये रेंगने वाले हैं, ये रेंग रेंग करके चलते हैं। तो जब ये ऊपर की तरफ आएंगे तो इस ग्रीस की वजह से वो ऊपर नहीं चढ़ पाएंगे। या आपने पॉलीथीन लगा दी तो पॉलीथीन क्या होती है, एकदम स्मूथ होती है। अब ये जो है क्रीपिंग इंसेक्ट है, ये तभी चल सकते हैं जब तक इनको फ्रिक्शन मिलेगा। अब ग्रीस लगा है, पॉलीथीन लगी है तो इनको फ्रिक्शन नहीं मिलेगा, ये ऊपर चढ़ ही नहीं पाएंगे। तो एक बहुत अच्छा मैनेजमेंट है इसको बचाने का मैंगो मिलीबग से मैंगो को। इसके अलावा हम बात करें fruit fly, Bactrocera dorsalis fruit fly, ये वेपर हीट ट्रीटमेंट दिया जाता है इसके लिए, इसे याद रखना, इसको शॉर्ट में बी एच टी बी कहते हैं, एक्सपोर्ट पर्पस के लिए। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखो, stone weevil, mango stone weevil, नाम से समझ में आ रहा है स्टोन बीविल, यानी उसकी गुठली में पाए जाने वाला इंसेक्ट है। ये जो इंसेक्ट है वो अंडे तो देता है आ, फ्रूट की स्किन पर, वहाँ से वो जो अंडे हैं वो लार्वा में कन्वर्ट होंगे, लार्वा जाएगा पल्प के अंदर, फिर पल्प से चला जाएगा वो कहाँ पर, स्टोन में, और फिर स्टोन में खाना पीना करेगा अपना। यानी कि फल ऊपर से देखने में बहुत बढ़िया है, उसके पल्प को देखोगे वो भी बहुत बढ़िया है, लेकिन उसकी जो गुठली है वो डैमेज होती है, बिल्कुल अंदर गुठली में जाकर के वो इन्फेक्शन फैलाता है और फिर पूरी धीरे धीरे पूरे आम को सड़ा देता है। तो यूजुअली ये क्वारंटाइन पर्पस का इंसेक्ट है। भाई सीधी सी बात है, मान लीजिए आप कोई आम जो है वो दूसरे देश में एक्सपोर्ट कर रहे हो, अब वहाँ पर जब निरीक्षण होगा बॉर्डर पर, भाई दूसरे देश में एंट्री करोगे तो आम देखा जाएगा। अब बाहर से तो वो बढ़िया है, उसके पल्प को भी देख लो तो वो भी बढ़िया है, लेकिन इंसेक्ट कहाँ छुपा हुआ है, गुठली में छुपा हुआ है। अब मान लीजिए आपके पास कई हजारों आम आए, लाखों में आम आए, तो सभी आम को काट काट के तो नहीं देखोगे। तो दिक्कत वहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत यही है कि भाई इसको कैसे करें। तो क्वारंटाइन इंपॉर्टेंस, इस पर क्वेश्चन आता है कि भाई क्वारंटाइन इंपॉर्टेंस पेस्ट कौन सा है, वो यही है आम के केस में, मैंगो स्टोन वीवल। इरेडिएशन का आप यूज़ कर सकते हो, इसके केस में भी आप वेपर हीट ट्रीटमेंट का यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
ये इतने सारे insect pest हैं, बस उनको आप लोग याद रखिएगा। और मैंगो के बारे में आप कहने को, पढ़ने को तो अभी बहुत कुछ है, लेकिन ये बहुत मैंने बताया कि एक तरह से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जहाँ से यूजुअली क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, वो चीज़ें मैंने आपको इसमें कवर करवाई हैं।